Hello everyone, welcome to my channel thecreativebells. तो आज हम सीखेंगे ओ और औ की मात्राएँ। ओ और औ। ओ की जब हम साउंड निकालते हैं तो हम अपने होंठ को थोड़ा सा गोल करते हैं, छोटा सा गोल करते हैं। और जब हम औ की मात्रा निकालते हैं तो हम अपने मुंह को थोड़ा खोल के उसकी मात्रा निकालते हैं। तो सबसे पहले हम इनका रिकॉग्नाइजेशन बच्चों को कराएंगे कि ओ की मात्रा इस तरह से लगती है और औ की मात्रा इस तरह से लगती है, ताकि जब वो आगे शब्द बनाएं तो उनको आसानी हो जाए कि उन्हें ओ की मात्रा लगानी है या औ की मात्रा लगानी है। तो इस तरह से पहले हम उनको एक एक शब्द देंगे, जैसे का, ग, मा, चा और न। अब हम बच्चों को बोलेंगे कि इन पे आप ओ की मात्रा लगाएं, छोटा ओ की मात्रा। तो ओ की मात्रा हमेशा शब्द के बाद लगती है। जैसे ई की मात्रा, छोटी ई की मात्रा शब्द से पहले लगती थी, ये मात्रा शब्द के बाद लगेगी हमेशा। तो हम का पे ओ की मात्रा लगाएंगे तो ये हो जाएगा को, गा पे लगाएंगे तो गो, मा पे लगाएंगे तो मो, चा पे लगाएंगे तो चौ और ना पे लगाएंगे तो नौ। अब इसी तरह से हम यही शब्द उनको दोबारा देंगे, का, सा, खा, गा, घा और न। अब हम उनको इन शब्द पे बड़े औ की मात्रा लगवाएंगे। तो अब को और कौ इन दोनों में कितना डिफरेंस है हमें प्रोनाउंस करने में, हमें उसका उच्चारण करने में कितना ये दोनों अलग-अलग हैं, हमें बच्चों को ये सिखाना है कि अगर हम का पे ओ की मात्रा लगाएंगे तो वो हो जाएगा को, और अगर का पे ही बड़े ओ की मात्रा लगाएंगे तो वो हो जाएगा कौ। ठीक है, तो इस तरह से हम उनको अलग-अलग शब्द पे अलग-अलग मात्राएं सिखाएंगे लगाना। फिर इसके बाद हम इन्हीं शब्द से एक एक अक्षर, इन अक्षर से एक एक शब्द बनाएंगे। जैसे का पे छोटे ओ की मात्रा को और टा, कोट। गा पे छोटे ओ की मात्रा गो और ला, गोल। मा पे छोटे ओ की मात्रा मो और रा, मोर। चा पे छोटे ओ की मात्रा चो और रा, चोर। ना पे छोटे ओ की मात्रा नो और च, नोच।
ठीक है, तो हम एक शब्द से उनको एक अक्षर बनाना सिखाएंगे <clears throat> मात्रा लगाकर, ओ की मात्रा लगाकर। अब यही शब्द को, अक्षर को हम बड़े ओ की मात्रा लगाकर बताएंगे। तो अगर हम का पे बड़े ओ की मात्रा क और बड़ा आ, कोआ, कोआ जिसको हम कौवा बोलते हैं, उसको हम इस तरह लिखते हैं कोआ। खा पे बड़े ओ की मात्रा खो, या पे आका डंडा या, खोया। गा पे बड़े ओ की मात्रा गौ, रा और वा, गौरव। ठीक है, गौरव एक नाम भी होता है और गौरव प्राउड होना भी होता है। घा पे बड़े ओ की मात्रा घो, टा पे आका डंडा टा, ला पे आका डंडा ला, घोटाला। ऐसे ही ना पे बड़े ओ की मात्रा नौ और कर, नौकर। तो ये थी छोटे ओ की और बड़े ओ की मात्राएं। आप इसमें बच्चों को डिफ्रेंशिएट बताएं, हमें किस तरह उनका उच्चारण करना है, किस तरह उनको प्रोनाउंस करना है। जैसे ओ से होती है ओखली, ठीक है, तो हम इसको ओखली बोलेंगे, थोड़ा सा मुंह खोलकर ओ की आवाज़ निकालेंगे। और बड़े ओ से होती है औरत, औरत, तो हम अपना मुंह थोड़ा बड़ा खोलेंगे। ठीक है, तो ये थी इनकी मात्राएं। होप आपको समझ आया होगा और आप अपने बच्चों को इस तरह ही समझाएं।